दोस्तों, आपके कंप्यूटर का नाम आपके कंप्यूटर का एक मेन आइडेंटिफायर होता है, चाहे आप कोई नेटवर्किंग कर रहे हो या फिर रिमोट कनेक्शन कर रहे हो, आपका कंप्यूटर आपके कंप्यूटर के नाम से ही पहचाना जाता है। जब भी आप अपने सिस्टम में एक नई विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं तो ये नाम आपके कंप्यूटर को बाय डिफॉल्ट मिलता है। अगर आप अपने कंप्यूटर को आइडेंटिफाई करवाने के लिए एक पर्टिकुलर नाम रखना चाहते हैं या फिर डिफॉल्ट name को change करना चाहते हैं तो ये छोटा सा प्रोसेस मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिसको आप किसी भी विंडोज़ वर्जन में फॉलो कर सकते हैं। जस्ट आपको अपने कंप्यूटर में विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में विंडो प्लस आर दबाना है, देन यहाँ पे लिखना है आपको sysdm S Y S D M dot C P L, ठीक है, जस्ट ये लिखेंगे, एंटर बटन प्रेस करेंगे, देन यहाँ पे आपके पास सिस्टम प्रॉपर्टीज की एक विंडो ओपन हो जाएगी, जिसमें आपके पास ऊपर कुछ टैब्स आ रहे हैं, computer name, hardware, advanced, system protection, remote. नीचे आपके पास लिखा आ रहा है एक change का नीचे आपके पास एक change का बटन आ रहा है जिसपे लिखा हुआ है टू रीनेम दिस कंप्यूटर और change इट्स डोमेन और वर्क ग्रुप। तो जस्ट आप change पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे computer name आ जाएगा। यहाँ पे पहले से जो name है वो डिफॉल्ट name है, यहाँ पे आप इस name को change कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इस नाम को change कर सकते हैं। जस्ट आपको इस नाम को रिमूव करके यहाँ पे अपना एक नया नाम लिख देना है। जैसे सपोज मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Buzz2Day Tech, Buzz2Day Tech मैंने लिख दिया और यहाँ पे जस्ट हम इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद हमारा जो कंप्यूटर का नया name है वो यहाँ पे असाइन हो जाएगा। आप देख सकते हैं अभी मैंने ओके करा है तो कुछ प्रोसेसिंग यहाँ पे चल रही है। आप देख सकते हैं you must restart your computer to apply these changes. Okay, तो जस्ट यहाँ पे मेरा सिस्टम रीस्टार्ट होगा और उसके बाद ये जो नया name है वो मेरे कंप्यूटर से असाइन कर दिया जाएगा। ओके करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे changes will take effect after you restart the computer. तो हम इसको क्लोज कर देते हैं। जब भी हम अपना सिस्टम रीस्टार्ट करेंगे तो एक नया name जो हमने change करा है वो हमारे सिस्टम पे असाइन हो जाएगा। इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। आप भी अपना सिस्टम का name change कर सकते हैं बहुत आसानी से विद इन अ सेकंड। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।